मैं मन हूँ आपके जीवन को प्रभावित करने वाला परमकारण मुझे जानिये समस्याओं का अंत लाईए दीप द्रवेदी मन के बारे में जानना समझना कौन नहीं चाहता यह मनुश्य का मन ही है जो उसे 2400 घंटे चलाता रहता है मन के आगे मनुश्य की एक नहीं चलती परंद जो लोग समझदारी पूरवक मन के मालिक हो जाते हैं वे जीवन में आनन्द और सफलता के शिखर छूते चले जाते हैं हालंकि यह संख्य हजारों में एक है मेरा यह पुस्तक लिखने का एक ही मकसद है कि मन के मालिक बढ़ाये जाएं ताकि सफल और आनन्दित लोगों की तादाद बढ़ सके क्योंकि मन का सीधा गणित है यदि वह आपका मालिक है तो जीवन में उपद्रों मचा देता है और यदि वह मनुष्य के नियंद्रण में आ जाए तो यही मन एक से एक अधभुद शक्तियों के चमतकारिक केंद्रों का स्वरूप धारन कर लेता है यहां सबसे बड़ी बात तो यह है कि साधार्ण मनुष्य को मन और बुद्धी का फर्क भी नहीं मालूम होता है जबकि वास्तों में दोनों के कारिक शेत्र वो कारे प्रलालियां सरवता भिन होती है लेकिन इनका फर्क वास जानने के कारण पर आया हर मनुष्य के जीवन में यह दोनों एक दूसरे के कारिक शेत्र में दखल अंदाजी करते रहते है और सच कहा जाए तो मनुष्यों के जीवन के इस हाल हे तू इस दखल अंदाजी का बहुत बड़ा हाथ है सो मैंने इस पुस्तक में कई रोचक कहानियों, चुटकुलों और दृष्टांतों के साथ मन और बुद्धी के फर्क को तथा मन की कारे प्रडालियों को और उनने निपटने के उपायों की बड़ी ही सरल भाशा में खुल कर चर्चा किये मुझे उम्मीद है कि यह पुस्तक आपके जीवन को नई दिशा देने में आवश्य सफल होगी और इसी उम्मीद के साथ मैं यह पुस्तक आपको अर्पित करता हूँ दीप तृवेदी मेरा परिचय मैं मन हूँ मेरा अस्तित तो अतना ही पुराना है जितना की यह ब्रहमांड और मनुष्य के अस्तितों से लेकर उसके जीवन के तमाम उतार चड़ाओं तक का मैं ही एक साक्षी हूँ या यह कहूं कि एक मेरे कारण ही यह मनुष्य अस्थित्तों में है तो भी गलत नहीं होगा हर मनुष्य 24 सों घंटे मुझसे ही चलाय मान है उसके जीवन के तमाम उतार चड़ाओ उसकी तमाम सफलता आसफलता है उसके सारे दुख सुखों का मैं ही सबसे महतुपूर और मूल भूत कारण हूँ मज़ा यह है कि अपने अस्थित्तों के इतने वर्षों बाद भी यह मनुष्य मेरे बाबत पूरी तरह अंजान है और सच कहूं तो यही उसके तमाम दुखों वतमाम आसफलताओं का मूल कारण है आज इतने वर्षों बाद मेरी करुणा ही मुझे अपने अस्थित्तों अपनी कारे पर डाली तथा अपने परभाओं के बाबत चर्चा करने को मजबूर करती है लेकिन ऐसी कोई भी चर्चा छेड़ने से पूरू मैं एक अति सोचनी ये विशे की ओर आपका ध्यान आकरशित करना चाहता हूँ सोचो मनुष्य जीवन का धे क्या है एक वाक्य में कहूं तो शायद आनंद और सफलता निश्य थी मैंने भी देखा है और आपने भी गौर किया होगा कि हर कोई अपनी और से आनंदव सफलता पाने के परियास में 2400 घंटे लगा ही रहता है और ऐसा आज से नहीं मनुष्य अस्तित में आया तब से चला आ रहा है यहां यह भी स्विकारना होगा कि हर बीत्ते युग के साथ मनुष्य की बुद्धी का विकास ही हुआ है और यह मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ अपना जीवन सवार ने हेतु उसके लगातार कि यह परियासों के परिडाम हमारी आखों के सामने है ही पेट भरने के लिए जंगली फलफूल वो कच्छे मास खाने वाले मनुष्यों ने आज खान पान की लाखों स्वादिष्ट वो पौश्टिक बानगियां इजाद कर ली है जंगलों में रहकर हर रितु का गोप भोगने वाले मनुष्य ने आज धूप वो ठंड से पूरी तरह रक्षा करने में समर्थ घरों का निर्मान कर लिया है वहीं पेड के पत्ते पहन कर घूमने वाले इस मनुष्य ने आज अपनी सुनदरता निकारने हेदू हजारों तरीके के रंग भिरंगी पोशाकों का निर्मान भी कर लिया है यही क्यों अकेले अकेले वह सिर्फ अपने लिए जीने वाले मनुष्य ने समाज तथा सामाजिक सोच का भी विकास किया है आज अपने अथक परियासों से उसने पूरी धर्दी को एक कर दिया है और इसका सबसे बड़ा परिडाम तो यह आया है कि आज का मनुष्य अब सिर्फ अपनी ही नहीं पूरी मनुष्यता की भी चिंता करने लगा है आज का नोड़ों मनुष्य व लाखों समाज से भी संस्थाएं मनुष्यों के उध्धार हेतु लगी हुई है हजारों लाखों अनाथाले से लेकर विकलांग गिरह व अस्पताल से लेकर बाल किरुणा केंदर तक बनाए गए है मनुष्य के साथ अन्याय ना हो इसलिए कानून व न्यायाले भी बनाए गए है साथ ही मनुष्य सुखी व आनंदित रहे इस हेतु अनेक धर्मों व धर्म गरंतों की भी रचनाय की गई है मनुष्य की मानेता के अनुसार तो इस धर्दी पर उसके उध्धार हेतु हजारों आवतारी पुलुश व भगवान भी आये है और उनकी सोच सही माने तो जरूरत पढ़ने पर आगे भी आते रहेंगे यही क्यों मनुष्य के उध्धार हेतु हजारों व धियां व पूजाएं भी दुनिया भर के धर्मों और उनके धर्म गुरूं ने सुझाई ही है और इधर मनुष्य तो हर हाल में अपना उध्धार चाहता ही है तो देखते ही देखते आज की पूरी मनुष्यता धार्मी को पूजा पाठ करने वाली हो गई है और यह कम पढ़ रहा था तो विज्ञान ने मनुष्य को सुखी व आनंदित करने का बेड़ा उठा लिया फिर तो मनुष्य जातिकी इतिहास के सुरेश्ट बुद्धिमानों की फौज ही इसमें लग गई उन्होंने वह क्रांती ला दी कि जहां आज से सिर्फ 200 वर्ष पूरू तक 10 में से करीब 5 बच्चे पैदा होते ही मर जाते थे वहीं देखते ही देखते विज्ञान ने यह संख्या 2 प्रतिशत के करीब पहुँचा दिये मनुष्य के बहतर स्वास्त के लिए ना सिर्फ बलड टेश्ट खोजा गया बलकि उसके अधिकांश बिमारियों का इलाज भी खोज लिया गया है यहीं नहीं हाट से लेकर नी ट्रांस्पलांट तक की बड़ी सरजरी भी विज्ञान ने आसान हुआ आम कर दी एक तरहीके से विज्ञान के इन प्रयासों ने पूरा का पूरा मनुष्य जीवन ही बदल कर रख दिया हालां कि विज्ञान भी विज्ञान है उसने ना सिर्फ मनुष्य की लंबी उम्र वस्वास से तथा उस्फूर्त की ही चिंता की बलकि इससे आगे बढ़कर उसके आराम वैभवव प्रगति की भी उसने बड़ी चिंता की उसके आराम है तो उसने अच्छे घरों के साथ साथ एर कंडिशनर, कार तथा लिफ्ट जैसी लाखों वस्थों का आविश्कार किया मनुष्य के आनंद वबैभव है तो विज्ञान ने टीवी, डीवीडी तथा मूवीज वगएरह की भी खोश की वहीं उसे प्रगत्य की राह पर लगाने ही तो संचार के शेत्र में उसे उसने करांत ही ला दी हवाई जहाज और रेडियो से लेकर उसने मुबाइल फोंस तक आविश्कार किया एक तरीके से तो विज्ञान ने पूरी दुनिया को मनुश्य की पहुँच के भीतर ला दिया और यह विज्ञान का ही प्रताब है कि अब बच्चों को बच्पन सही सिक्षित भी किया जाने लगा है निश्चिती यह भी उसी उमीद के साथ कि इससे वे अपना जीवन सुख सफलता और आनन से भर सकेंगे मैं यानि मन मनुश्य के अपने जीवन और धार के लिए किये इन सारे प्रयासें की सा रहना करता हूँ मानता हूँ कि धर्म समाज विज्ञान व सिक्षा ने अपनी ओर से मनुश्य का जीवन सुख शान्ति और आनन से भर देने हे तु जोरदार प्रयास किये हैं पर यहां विनम्रता से मैं आपका ध्यान इस और आकरशित करना चाहता हूँ कि क्या प्रयडाम में सचमुछ मनुश्य के जीवन में सुख शान्ति और आनन्द आ गए हैं मुझे तो नहीं लगता मैं तो आज भी मनुश्य के जीवन में क्रोध अहंकार दुख आसफलता चिंता तना और बोरियत हिंसा सबका वैसा का वैसा ही सामराज देखता हूँ जैसा की आदिकाल में था और आप अपने स्वैम पर वो आसपास लोगों पर निस्पक्षता से गौर करेंगे तो हर दूसरे तीसरे जीवन में यही सत्य पाएंगे और यह वाकई बड़ी दुखत बात है लाखों वर्षों के इतने परियास के बाद भी यदि मनुष्य दुख और चिंताओं से इसकादर घिरा हुआ है तो फिर अब इस तत्य से ज्यादा दिनों तक आँख नहीं फेरी जा सकती है वैभव प्रगति कितने शिखर चूने के बाद भी यदि मनुष्य मर मर कर ही जी रहा है तो यह सचमुष बड़ा निंदनी है अब चाहे जो हो हर हकीकत यही है और इस हकीकत पर गौर करने से यह सवाल उठना भी लाजमी है कि क्या चाहे जो करो मनुष्य जीवन में दुख अशांति वचिंता भोगने की संसार में आता है नहीं यह तो संभो ही नहीं सुखी सफल और आनंदित होना मनुष्य का एक अधिकार है कुद्रती तोर पर इस अनुभों की किसी और के पास कोई सत्ता नहीं चलो यह भी मान लिया फिर हम सुखी क्यों नहीं हो पाते गरबड कहां है शास्त्रों में या भगवान में विज्ञान में या समाज में या फिर हमारे होने के ढंग में अभी बताता हूं दरसल मनुष्य के भीतर उटने वाले इन सारे भावों का तालुक सिर्फ मन यानि मुझ से है और गौर से समझा जाए तो मनुष्य के पूरे जीवन की बागडोर उसके भावों के अधीन है और इस लिहाज से देखा जाये तुम्हें सीधे तोर पर मनुष्य जीवन की परमसत्ता हुआ की नहीं हुआ ही क्योंकि इसका सीधा आर्थ यह हुआ की आनंद वसफलता का अनवो ही मनुष्य मेरे कारण अकलता है और दुख हुआ सफ और दिशाओं से अपने उत्थान हे तुमाम प्रयास किये परंतो अपने मन की कारे पर डाली या उसकी सत्ता को ठीक से पहचानने के कोई विशेश प्रयास उसने कभी नहीं किये और यहां यहां सपश्ट कर दूगी मुझे समझे बगार तथा मेरी शक्तियों का ठीक से प्रयास बिल्कुल नहीं हुए जरूर हुए पर वे सारे आधे अधूरे और उपर उपरी ही साबित हुए अतह आज मेरी करुणा मेरे बारे में सब कुछ विस्तार से बताने को उकसा रहिए ताकि भविशे का मनुश्य सुखी और आनदित हो सके और अपने इस परयास की श फाइबर खोजना था जिससे बल्ब जल उठे उन्होंने प्रयोग प्रारम किया और एक के बाद एक फाइबर का प्रयोग करते चले गए जो जो फाइबर नाकाम होते गए उन उनको वे बल्ब नहीं जला सकता कि सूर्ची में सामिल करते चले गए और अंधर तह 6,000 से उप फाइबर रूपी उपाय आप भी आजमाते ही आ रहे हैं परन्तु बात फिर भी नहीं बन रहे हैं क्योंकि जो फाइबर आपके जीवन को जगमगाने में एक नहीं हजार बार नाकाम हो चुके हैं आप फिर से वे ही फाइबर आजमाते चले जा रहे हैं वे ही मंदिर, यही पुजा पाठ वेही बुद्धि पर भरोसा और वेही सिक्षाएं वही समाजिक परंपराई और वही धर्म शास्त्र वही किसे कहानिया, वही शिद्धान्त और वही तमाम घिसे पिटे सबक लिकिन इतना ही नहीं समझ पा रहे हैं कि यह सब एक नहीं हजार बार आजमाने कि बावजूद आप अपना जीवन खुशियों से भरने में नाकाम रहे हैं खैर अब वक्त आ चुका है जब आपको कुछ नया समझाना वक करना ही होगा आखिर आप मनुश्य हैं कभी न कभी तो आपको इस सिलसले का अंत लाना ही होगा और इस सिलसले का अंत मुझे भली भाती समझे बगार संभो नहीं आप यहत्ता है जान ले कि मेरे शक्ति रूपी फिलामेंट का उप्योग कि ये बगार आपका जीवन रोशनी होने वाला नहीं है रोशन होने वाला नहीं सो आज इस हे तुम्हें स्वैम आपकी सहायता को आया हूँ ताकि अपनी संरशना कार्य प्रडाली के बाबत आपको विस्तार से बता सकूँ मेरा अस्तित्व यदि मैं अपने बारे में यानि आपके मन के बारे में कुछ कहूँ तो मैं सारे मनुष्य में समान रोप से उपस्तेत हूँ और थोड़ी समझ बढ़ाएंगे तो पाएंगे कि मनुष्य जीवन की पूरी बागडोर ही मेरे हाथों में है वही अदि प्रभाव की बात करूँ तो इस मनुष्य जीवन का कोई पहलू मुझसे अचूता नहीं समझने और पकड़ने में बड़े से बड़े बुद्धिमानों ने मुझ की खाई है अतहसारो पर्थम मैं आपको अपने अस्तितों के बावत बताना चाहूंगा क्योंकि सबसे बड़ी बात तो यह है कि इतनी प्रगतिकर लेने के बावजूद विज्ञान पूरी तरह से मेरे अस्तितों को लेकर भ्रहमित है हलाएकि इसका भी एक बुनियादी कारण है दर असल विज्ञान दृष्यमान वस्तों के निरिक्षन परिक्षन कर उनकी कारे प्रडाली खोजने का नाम है विज्ञान वस्तों के मिलन और टकराओं से होने वारे प्रडामों की खोज का नाम है और इसे मैं अपनी भाशा में कहूं तो विज्ञान टाइम और स्पेस के भीतर की वस्तों की कारे प्रणाली खोजने का नाम है जो वस्तु परयोग शाला के टेबल पर नहीं आती विज्ञान उसके अस्तित को नहीं मानता उसे मानना चाहिए भी नहीं क्योंकि उसका अधिरिश पर यह आविश्वास से उसकी सारी प्रगतिका राज है विज्ञान प्रगतिक कर ही इसी आधार पर रहा है कि अपने अथक परयासों से एक दिन वह सब कुछ जान लेगा विज्ञान ठीका ही इस विश्वास पर है कि एक दिन ऐसा आएगा जब इस संसार में सब कुछ भी रहश नहीं रह जाएगा निश्ची थी विज्ञान के विश्वास और परयासों की सरहना की जाने चाहिए अपनी इसी दुर्टा के बल पर उसने ना सिर्फ चांद और मंगल तक अपने कदम फैलाल दिये हैं बलकि बलैक होल भी खोज निकाला तथा बिग बैंग ठीरी पर भी परयोग कर डाले यही नहीं उसने तो अब बिग बैंग ठीरी पर अधारित लार्ज हैडरॉन कोला इडर जैसे परयोग प्रारब कर दिये हैं खैर मैं वापस अपने अस्तित्व पर लौटाओं तो विग्यान के प्रयास और उसका विश्वास अपनी जगए परन्तु हकीकत यह है कि संसार के रहसे तो बहुत दूर की बात है दरसल विग्यान मेरे अस्तित्व तक भी नहीं पहुँच सका क्योंकि मैं अपनी तमाम तरंगों भाओं और शक्तियों के साथ हर मनुश्य की नाभी में अपने कॉम्प्लिकेटड मेकनिजम के साथ मौजूद तो हूँ परन्तु टाइम और स्पेस के दायरे से पूरता मुग्त हूँ यानि यदि विज्ञान की भाषा में कहूं तो मेरा आपके शरीर में कोई भौतिक अस्तित्व नहीं है और यही कारण है कि विज्ञान ने मेरे अस्तित्व को कभी नहीं सुविका रहा है और इसी के फलसरूप उसने हमेशा ब्रेन को ही मनुष्य का प्रमुख केंद्र माना है लेकिन मैं यहां अस्पष्ट कर दूँ कि ब्रेन आपके जीवन को सिर्फ 10 प्रतिशत ही प्रभावित कर रहा है आपके बाकी जीवन पर पूरा का पूरा प्रभाव सिर्फ मेरा है हाला कि मैं आपको आपके मन और बुद्धी का फर्क आगे समय आने पर बताऊंगा अभी तो मैं आपको अपनी उपस्तित तथा मेरे विज्ञान की पहुँश की बाहर होने वाली बात विस्तार से बताता हूँ और इस बात को प्रारम करते हुए यदि मैं अपनी एकदम सरल पहचान दू तो मैं आपके अच्छे बुरे भाओं तथा बुद्धी से हजारों लाकों गुना परिडाम कारी कई शक्तियों का मिला जुला एक केंद्र हूँ और चुँकि विज्ञान की भाशा में मैं सोयम आद्रिश हूँ इसलिए मेरे सारे भाओं मेरे तमाम शक्तियां भी आद्रिश हैं सुख दूख इर्श्या पश्तावा क्रोध चिंदा व्यथा मस्ती मूड ये सारे भाओं मेरे ही द्वारा उत्पन है और इन जैसे अंगिनेत भाओं को आप एक मेरे ही कारण भोगने को बात दे भी हैं अब गौर से समझो तो मनुष इन जहलते भाओं के अलावा है क्या भाओं की इस आवन जावन के अलावा इसके जीवन की दूसरी वासमिक्ता ही क्या है वह ऐसा एक पल नहीं गुजारता जब वह किसी अच्छे अबुरे भाओं में ना जी रहा हो और तो और जब वह कुछ नहीं कर रहा होता है तो बोर होने की मनुदशा में ही जी लेता है यानि आपका जीवन मैं और मैं सिर्फ मैं ही हूँ यानि आपका जीवन मैं, मैं और सिर्फ मैं हूँ अब सवाल यह है कि विज्ञान तो मेरे अस्तितों को मानता नहीं सत्य यह भी है कि पिछले 500 वर्षों में जो विज्ञानिक हुए हैं उनसे ज्यादा बुद्धिमान मनुष एक साथ इस संसार में कभी पैदा नहीं हुए इनकार मैं उनकी भावनाओं से भी नहीं करता निर्शित उन्होंने मनुष के सुख, शान्ति और प्रगति की बड़ी चिंता किये वे यह भी जानते हैं कि तमाम शारिरिक कष्ट मनुष जीवन को नर्क बना देते हैं उन्हें आभास भी है कि सुख और शान्ति ही मनुष की प्रमुख चाह है लेकिन दिक्कत यह आई कि विज्ञान ने अपनी सीमित समझ से मनुष के सुख वशान्ति का तालिक उसकी प्रगतित था उसके आराम मररंजन से बिठा दिया फिर तो विज्ञान ने वह प्रगति की की आराम वैभाव मररंजन की एक से एक साधन समगरियों की खोज ली और निश्चिति उसने ये सारे प्रयास मनुष का जीवनस्तर सुधार ने हेतु ही किये यह भी मानना ही होगा कि प्रगति आराम, मस्ति, आनंद, मनरंजन वगेरा मनुष जीवन की परम आवश्यक्ता है निश्चिति इन सब्स ने मनुष का जीवनस्तर कहां से कहां पहुँचा भी दिया है फिर भी सामने विज्ञान को यह बात तो माननी ही होगी कि इन सब का भी मनुष के जीवन पर असर उपरा उपरी ही हुआ आपको भी अनुबव है ही कि विज्ञान के खोजे वैभों के कैसे भी उपकरणों का द्रायरा मनुष के शारिरिक शुर्खों से उपर नहीं उठ पाया है मानसिक रूप से तो मनुष इन सारे वैभों के बावजूद दुख चिंता वक्रोद से घिरा ही रहा है और जब वैभों के इन तमाम तरीकों से बात बनती नहीं दिखी तो विज्ञान ने ब्रेन की कार प्रणाली पर प्रयोग करने प्रारंब कर दिये उसने यह खोजने का प्रयास किये कि चिंता में ब्रेन कौन सा केमिकल छोड़ता है और कौन सी ग्लैंड कौन सा रज छोड़ती है इन सब में उसे आंशिक सफलता भी मिली इससे विग्यान ने तारण निकाला कि ब्रेन के द्वारा यह केमिकल छोड़ने पर मनुश्य को इन इन भाओं के जटके सहने पड़ते हैं और जल्दबाजी में उसने यह तारण भी निकाल लिया कि मनुश्य के तमाम भाओं के उतार चड़ाओं के पीछे ब्रेन ही है पर यहां मैं अस्पश्ट कर दूँ कि विग्यान का यह तारण कता ही सही नहीं है क्योंकि भाओं मैं भेजता हूँ और ब्रेन उस पर सिर्फ अपनी प्रतिकिरिया देता है अब इन प्रतिकिरियाओं की विग्यान कितनी ही एनालिसिस कर ले लेकिन उस से बहुत कुछ उसके हाथ आने वाला नहीं क्योंकि वह अभी कोई ऐसी दवाई या ऐसा इंजक्शन नहीं खोज पाने वाला जिसने ब्रेन आमुक केमिकल छोड़ना ही बंद कर दे या उसके बाद मनुश्य को चिंता पकड़े ही नहीं खेर आगे जब इससे भी बात नहीं बनी तो विग्यान ने डियने और जीन्स भी खोज लिए निश्ची थी उसकी इस खोज है तो विग्यान को सौ सौ सलाम विग्यान की ऐसी उपलब दी है जिसने मनुश्य को संबंदित कई रहस्यों पर से परदा उठा दिया लेकिन फिर भी दुख या चिंता के तल पर बात वहीं की वहीं रह गई क्योंकि मनुश्य डियने तता जीन्स मनुश्य की शारिरिक बनावट उसकी उम्र उसकी त्वचा कालर वगएरा के बाबत तो सब कुछ तै कर सकते हैं परद उसकी चिंता व्यथा या क्रोध वगएरा पर वे अपना कोई भी प्रबाह बनाने में आसमर्थ हैं हालाकि संदर्ब में एक बर फिर विज्ञान को सलाम करना ही होगा कि उसने डियने तथा जीन्स की डीकोडिंग और री एंजिनिरिंग तक पर भी कार चालू कर दिया निशित ही ये सारे विज्ञान के छुएवे शिखर हैं जिसकी जितनी तारीफ की जाये कम है लेकिन सवाल या है कि इन सब से भी हासिल क्या हो रहा है मनुशी की कुछ बीमारिया हमेशा के लिए दूर हो गई उसकी उम्र बढ़ गई परंद उसके द्वारा सहे जा रहे भाओं के उतार चड़ाओं का क्या यानि कुल मिलाकर विज्ञान के इन सारे प्रयासों का तालुक भी मनुशी के केवल उम्र या स्वास से ही बिठाया जा सकता है मन में उट रहे भाओं तथा उनकी कोई पहुँच नहीं आप कहेंगे यह सब तुम अपने आप ही कहे जा रहे हो पर हम कैसे विश्वास करें मैं जानता हूँ कि मैं अपने बाबत च्छाय रहा से पर से परदार इस विज्ञानी की उग में उठा रहा हूँ अता है मैं जो कुछ भी कहूंगा मुझे सिद्ध भी करना ही होगा और मैं इस तयारी से ही आपके सामने आया हूँ लेकिन यहाँ दिक्कत यह है कि चुँकि मेरा कोई भौधिक अस्तित नहीं है अता है मेरे बाबत विज्ञान के परियोग शालाएं तो मैं कुछ सिद्ध करने से रहा यूँ भी यदि मैं टाइम और स्पेस के भीतर होता तो विज्ञान कब का मेरी एनालेसिस कर मनुष्य के जीवन से चिंता वक्रोध गायब कर चुका होता पर दुसकार थी यह नहीं कि मैं किसी भी लैब में सिद्ध नहीं होता मनुष्य मेरी जीती-जागती लेबरेटरी है जो कोई थोड़ी भी बुद्ध लगाएगा उसे मेरे अस्तितों को पहचानने में जड़ा भी देर नहीं लगेगी बस आप मेरी कही बातों को अपने भीतर महसूस करना प्रारम करें क्योंकि मेरा अस्तित भी आपके भीतर है और मेरी लेबरेटरी भी आपका एहसास ही है खेर अब इसी संदर्व में मैं अपनी बात आगे बढ़ाता हूँ आप यह तो मानेंगे ही कि विग्यान ने शरीर सम्मंदित अहिकांश खोचबीन कर लिये विग्यान खून की चंद बुदों से आपके शरीर के कौन से अंग में क्या गरबड़ है यह बताने में सक्षम हो गया है यह भी मानना ही होगा कि उन गरबड़ियों को दूर करने हैं तू विग्यान तमाम प्रकार की दवाईयों का निर्मान भी कर चुका है यही क्यों अब तो आपके शरीर का इलाज करने है तू आने को प्रकार की सर्जरी करने में भी समर्थ हो चुका है लेकिन इन सब के बावजूद विग्यान की मजबूरी तो देखो कि भले ही वे मेरे अस्तितों से इंकार करे परन्त मेरे सारे भावों को तो उसे भी सुईकारना ही पड़ता है दुख सुख हो या चिन्ता उसके अनुभोग खुद विग्यानिकों को भी होते ही है क्या हासे हस्पद नहीं है कि एक तरफा विग्यान अद्रिश से इंकार करता है और दुसरी तरफ विग्यानिक सोयम अद्रिश भावों को रोज रोज जहल रहे हैं सो आज नहीं तो कल विग्यान को अद्रिश के अस्तितों को सुईकारना ही होगा आखिर जो है उससे विग्यान भी कब तक मुँफेर पाएगा भले ही अद्रिश का सिध्धान विग्यान के सिध्धान से मेलना खा रहा हो परन तो एक ना एक दिन तो विग्यानिकों को भी मेरे अद्रिश भावों को अद्रिश के रूप में पहचान नहीं होगा क्योंकि अपने तमाम प्रयासों के बाद भी विग्यान कभी उन्हें आपके शरीर में नहीं खोश पाएगा आप सोहम अपनी बुद्धी से सोचें कि क्या विग्यान अभी कोई ऐसा टेस्ट खोश पाएगा जिसे कॉलेस्ट्रोल या ब्लड सुगर की ही तरह वो यह बता सके किस वेक्ति के चिंता का लेवल क्या है क्या कभी कोई ऐसा थर्मामेटर विग्यान बना पाएगा जिसे क्रोध बॉर्डर लाइन को क्रॉस कर गया है या नहीं यह जानना जा सके क्या विज्ञान कभी ब्लेट प्रेशर या यूरिक एसिट की गोलियों की तरह मनुश्य के भई या सुरक्षा को नियंतरित करने की गोलिया खोश पाएगा क्या वे किसी की जीन्स या डियन्स से यह बता पाएगा कि उसके जीवन में कितनी चिंताएं और कितनी परेशानिया आने वाली है क्या विज्ञान कभी आउपरेशन कर मनुश्य के भीतर चिपे दुख को सदैव के लिए निकाल बाहर फेंक सकेगा सवाल ही नहीं उड़ता क्योंकि यह सब टाइम और स्पेस के बाहर की दुनिया की बात है और विज्ञान की उस समय कोई पहुँच नहीं अतह पहले आप बुद्धी मत्ता पूरोक मेरे इस अद्रिश अस्तित को तता मेरी अद्रिश दुनिया को पहचाने उसके बाद निशिती मेरे साथ प्रियोग कर आप अपने चिंता वद्धु से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं आनंद वर सफलता आपका भागे हो सकता है यदि आप अपने में इस्तित मुझे ठीक ठीक पहचानने में सफल हो जाएं मेरे उपद्रों अब इससे पहले कि मैं अपनी कारे प्रडाली अपने तोर तरीकों और अपनी शक्तियों का विस्तार से वर्ड़न करूँ आपको अपने उपद्रों के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ यहुँ तो मेरे उपद्रों से आप लोग ना सिर्फ वाकिफ हैं बलकि काफी हद तक परेशान भी है और चूंकि उनसे किसी ना किसी परिप्रेक्ष में आप का पाला रोज पढ़ता ही है अध्य है उनको महसूस करना आप के लिए कोई मुश्किल कार नहीं अब सोचो यह कि क्या आप मेंसे कोई स्वैम को मुर्ख साबित करना या अपना आहित करना चाहता है नहीं तो क्या इतना सोचने मातर से आपकी मुर्खताओं पर लगाम कस जाती है क्या आपकी चाहा से आप अपने हित की रक्षा कर पाते हैं नहीं क्योंकि आप यह सब बुद्धी से सोचते हैं जबकि यह सारे उपद्रों मेरी गहराईयों से निकलते हैं चलो अपनी इस बात को मैं एक उदाहर से समझाने की कोशिश करता हूँ एक बार एक 22 वर्शी नवयोग बगिचे में आराम से बैठा हुआ था बड़ी ही शांद मनुद्शा में युवा है बीराजमान था तब ही उसका एक मजाग करने का आदी मित्र टहलते टहलते वहां आ गया शायद उसने मित्र की शांद मनुद्शा देखी नहीं गई वह दूर से ही दवड़ता हुआ मित्र के पास आया और बड़ी गंभीरता पूरुक शरारत करते हुए बोल पड़ा अरे तुम यहां बैठे हो और महां तुम्हारी पत्नी किसी के साथ गूमने गई हुई है बस यह सुनते ही उसने अपना पारा खो दिया और उसके मूँ से अनायास ही निकल गया जिंदा नहीं छोड़ूँगा कुल्टा को अभी बोलते तो बोल पड़ा पर दूसरे ही छड़ों से ध्यान आया कि मेरी तो अभी शादी ही नहीं हुई है लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी मूरुखता का प्रदेशन तो हो ही चुका था अब आप उसकी हालत पर हंस सकते हैं उसका मजाग भी उड़ा सकते हैं पर ऐसा ही कुछ सब के साथ अक्सर घड़ता ही रहता है हालाके इनके कारणों पर मैं चर्चा आगे करूँगा अभी तो मैं मेरे द्वारा की ये जाने वाले उपद्रों के आपके जीवन पर पढ़ने वाले प्रभाव की ही चर्चा कर रहा हूँ और इस बाबत या स्पश समझ ले की चुँकि आप मेरी कारे परडाली से पूरी तरह अंजान हैं इसलिए रोज रोज मेरे उपद्रों के शिकर होते रहते हैं चलो मेरी इसी बात को मैं एक और उधार से समझाने का प्रयास करता हूँ दो दोस्त थे बड़ी अच्छी मित्रता थी उनमें एक साधारन घर का इवक था और दूसरा पैसे वाले घर का लड़का था हालां कि धनका या फासला दोनों की मित्रता में कोई बाधा ना था लेकिन मेरे होते सोते वह भी कब तक एक दिन ऐसा हुआ कि गरीब दोस्त को स्कूटर की आवश्यक्ता पड़ी घर पे कुछ महमान आने वाले थे सो उसे सामान वगर है लाने की जल्दी थी उधर उसके अमीर दोस्त के पास स्कूटर था ही बस उसने उससे एक दिन के लिए स्कूटर मागना तै किया और तै करते ही वह उसके पास स्कूटर मागने चल पड़ा अभी वह कुछ ही कदम चला था कि उसके मन ने एक विचार पकड़ा कहीं ऐसा तो नहीं कि वह ना कह दे फिर तुरन दूसरा विचार आया कि ऐसा थोड़े ही है इतने सालों की दोस्ती में मैंने कभी उससे कुछ नहीं मांगा भला दोस्ती में एक स्कूटर के लिए नकार थोड़े ही करेगा परन्द मैं तो मैं हूँ सोभाव से ही उपद्रवी बस पकड़ा दिया दूसरा विचार वह फिर सोच में पड़ गया वह जरूर मना करेगा वह दिखता है इतना सीधे थोड़े ही है वह जरूर बहाना बनाएगा कि उसमें पेट्रोल नहीं है कोई बात नहीं मैं भी कह दूँगा कि लाचा भी पेट्रोल मैं भरवा लूँगा बस इसी सोच के साथ वह फिर विश्वास से भर गया लेकिन अभी दो कदम ही चला कि उसके मन ने एक नया उपद्रो पकड़ लिया वह स्कूटर नहीं देने के हजार बहाने खोजेगा उसकी दोस्ती यारी सब उपरी ही है वह तो यही कह देगा कि स्कूटर का टायर ही खराब है या कहेगा आज मेरे घर पे भी महमान आये है सो आज तो स्कूटर देना संभो नहीं बस इतना सोचते सोचते उसे क्रोध आ गया और उसी दर्मियान वे दोस्त के घर भी पहुंच गया पहुंचते ही उसे उसी क्रोधित अवस्ता में उसने घंटी बजाए दरवाजा दोस्त नहीं खोला वह क्रोध में तु था ही बस दोस्त के प्रकट होते ही चिला पड़ा भाल में जाओ तुम और तुम्हारा स्कूटर बहुत देख लिए पैसे वाले तुम लोग कभी किसी के मित्र हो ही नहीं सकते जाओ आज ये तुम्हारी मेरी दोस्ती खत्म बेचारा दोस्त तो हक्का बखकर है गया उसे बात ही समझ नहीं आई कौन सा स्कूटर और कहां के अमीर पर उधर उसका गरीब दोस्त अपनी भड़ास निकाल कर चला गया कहने का तातपर्य मैं उट-पटांग तरंगे पैदा करने की फैक्टरी हूँ और मुझ पर कोई नियंतर ना होने की वज़े से अधिकांश मनुष्य मेरा उपद्रो सहने को मजबूर है ना चाहते हुए भी उनसे पागल पन हो ही जाता है लाख ना चाहते हुए भी मेरे उपद्रों के कारण सब के आप से रिष्टे बिगड़ ही जाते है यानि कुल मिला कर सच कहूँ तो सब कुछ ठीक होते हुए भी एक मेरे कारण ही मनुष्य नित नहीं मुसीबतों में फस्ता रहता है लोग इसी बात पर आपको एक और रस्परद वाक्या सुनाता हूँ करीब 200 वर्स पुरानी यह बात है एक छोटा सा गाउं था जिसमें अक्रम वह सल्मान नामक दो यूकों की दोस्ती काफी मशुहूर थी दोनों की उम्र करी 15-16 वर्ष थी पिछले 10 वर्षों से दोनों का पढ़ना, खाना, पीना, घूमना था, साथ ही साथ होता था दोनों में एक बार भी कभी कोई अनबन नहीं हुई थी लेकिन अचानाक एक दिन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया और देखते देखते बात इतनी बढ़ गई की दोनों ने एक दूसरे को लहुलहान कर दिया ये तो अच्छा हुआ कि तभी कुछ गाउवालों का उदर से गुजरना हो गया और उन्होंने दोनों को छुड़वा दिया लेकिन बात तो गंभीर स्वरूप ले चुकी थी सोसभी ने पकड़कर उन्हें पंचायत के सामने पेश कर दिया उदर पूरा मामला सुन तथा उनकी हाला देख पूरी पंचायत हत प्रभ रह गई वहीं दूसरी और इस खबर को पूरे गाउं में फैलते भी देर न लगी बात ही आश्यरे में डालने वाली थी दो अभिन मित्रों ने एक दूसरे को लहुलहान कर दिया जिसने सुना वही पंचायत के और दोड़ पड़ा उदर हत प्रभ पंचायत ने दोनों से पूछा कि तुम दोनों ने एक दूसरे का ये हाल क्यों किया पर दोनों चूप कहें तो कहें क्या पंचायत ने अपना ये सवाल दो तीन बार दोराया परन तो दोनों फिर भी चूप आखिर जब सकती से पूछा गया तो दोनों ने एक दूसरे से बात बताने को कहने लगे कमाल था मार पीट करते शर्म नहीं आई पर अब बताने में शर्म आ रही थी इसर पंचायत ने कड़क आवाज में सल्मान से पूरी बात बताने को कहा बेचारा बड़ा शर्माते हुए बोला बात यह हूँ कि हम दोने एक पेड़ की नीचे शांती से बैठे हुए थे ऐसे ही कुछ यहाँ वहाँ की बात बात पर मैंने अक्रम से कहा कि मैं सोचता हूँ कि आखिर हम कितने दिन माबाप के पैसन पे पलेंगे क्यों ना कुछ व्यवसाय कर अपनी स्कूल की फीस और जेब खर्च स्वैम कमाने की कोशिश करें पंचायत को कुछ समझ ही नहीं आया क्योंकि यह तो अच्छी बात हुई फिर इसमें जगड़े की बात कहा आई पूछने पर सल्मान ने बारत आगे बढ़ाते हुए कहा दरसल मेरा प्रस्ताव सुनते ही अक्रम ने भी हां में हां मिलाई उसने भी यहां तक कहा कि तुम ते मेरे मुझ की बात छीन ली बस इसी तरह बात आगे बढ़ती रही फिर कुछ सोच विचार कर मैंने कहा कि मैं सोच रहा हूँ कि दो भैस ही खरीद लूँ दो दिन घंटे का काम है उनका दूद हूँगा वो बेचूँगा इस पर आकरम बोला कि मैं भी सोच रहा हूँ कि कोई छोटा सा खेट खरीद लूँ तीन चार घंटे की महनत में इतना तो उगी जाएगा कि स्कूल की फीसव जेब खर्च निकल आये उसकी है बात सुनते ही मेरे मूँ से निकल गया कि यह तो और भी अच्छी बात हुई मुझे अपनी भैसों को चारा चराने कहीं दूर नहीं ले जाना पड़ेगा मैं उन्हें चारा चराने तुम्हारे ही खेटों में ले आया करूँगा बस मेरे इतना कहते ही उसने बड़ी कड़क आवाज में इसका विरोध किया उसने असपश्ट कहा कि खबरदार जो तुम्हारी भैस मेरे खेट में घुजी यह सुन मैं भी ताव खा गया और तुलंद बुलंद आवाज में कहा वे चारा-च़्णने तो तुम्हारे ही खेट में आएगी मेरे मुझ से ऐसा सुन हुए बुरी तरह भना गया और उसने धंकी ही दे डाली कि मेरे खेट में तुम्हारी भैसे घुजी तो उनकी टांगे तोड़ दूगा ये सुन मैं भी बुरी तरह से क्रोध में आ गया मैंने चिताते हुए कहा कि मेरी भैंसों को हाथ भी लगाए तुम्हारा सर फोड़ दूँगा बस इसके साथ ही दोनों ने अपना आपा खो दिया और मार पीट पर उतराए देखा मेरे उपद्रों का कमाल भैंस अभी खरीदी नहीं है खेत अभी लिया नहीं फिर भी मामूली सी बातचीत में दस वर्ष पुराने दोस्तों में मार पीट हो गई मैं कहना यही चाहता हूँ कि इन वर्डित घटनाओं को थोड़ा अपने जीवन में भी खोजे निशिते आपके भीतर बैठा मैं यानि आप कमण आप से भी ऐसे उपद्रों करवा ही लेता होँगा और थोड़ा गवर करेंगी तो पाएंगे कि वाकई जब मैं उपद्रों पर उतर आता हूँ तो आपकी तमाम समझदारी और बुद्धिमानी पर ताले पड़ जाते हैं मेरे द्वारा आप पागलपन करने पर मजबूर कर दिये जाते हैं अब यदि एक बार आप मानने की मेरे द्वारा किये जाने वाले उपद्रों पर आपका कोई वश नहीं और उससे आपकी बुद्धी मौके बे मौके भरष्ट हो ही जाती है तो मैं आगे उसके उपायों पर चर्चा करूँ क्योंकि उपचार किया ही उसका जा सकता है जो माने की हाम में बिमार हूँ अपने को बेवज़ हस्वस्त मानने वालों का तो पकड़ कर जबस्ती लाज किया नहीं जा सकता और आपको यह तो मानना ही पड़ेगा कि मेरे इन उपद्रों को ना तो आपके कोई उपाय नियंतरित कर पाएं हैं और ना ही इनसे आपको आपकी बुद्धी बचा पाई है और वही इनका निकाल लाने में आपकी सिक्षा और आपका समाज दोनों बुरी तरह फैल हो चुके हैं मानना तो यह भी पड़ेगा कि ना तो आपके धर्म और ना आपके शास्त रही इसका कोई हस्ताई समाधान खोच पाएं क्योंकि मैं उन सबसे विशाल स्वतंद्र वानूठी सकता हूँ सो मुझसे बचने के उपाई सिर्फ मैं ही बता सकता हूँ और मेरी बात भी उसी के काम आएगी जो मेरी बताई बातों में ही इन उपड़ेगा बचने का उपाई खोजेगा वरना सोचो विज्ञान के द्वारा प्रदान की गई सारी प्रकदी वह तमाम सुविधाओं का क्या तुक यदि मन ही उदास वो पागल हो हाला कि इससे पहले की मेरे उपद्रों से बचने के उपाई उपर चर्चा प्रारम करूँ पहले मैं अपनी सनरशना के बारे मेरी सनरशना चलो यदि आप मान लेते हैं कि आप बीमार हैं तो मैं आगे आपको मेरी सनरशना के बारे में बताता हूँ इससे आपको ना सिर्फ मुझे समझने बल्कि मेरे उपद्रों से बचने में भी बड़ी सहायता मिलेगी और इस बाबत कोई भी चर्चा प्रारम करने से पूरू मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूँ की मैं अपने संपूड complicated mechanism के साथ आपकी नाभी में अद्रिश रूप से स्थित हूँ और चूंकि अद्रिश हूँ इसलिए विज्ञान की पकड़ से बाहर हूँ मेरे उपद्रो मचाने वाले स्वरूप नमबर वन conscious mind नमबर टू subconscious mind नमबर तीन unconscious mind मेरी शक्तियों के केंद्र नमबर एक super conscious mind नमबर दो collective conscious mind नमबर तीन spontaneous mind नमबर चार ultimate mind मेरे इन सातों सो रूपों के सो भावसर वो था भिन है और उस पर खूबी है कि आप जब भी वर जिस भी मन में रहते हैं उसका सो भावस्वता ही बाहर प्रकट हो जाता है वहीं यदि मन के प्रकारों की बात करूं बहले ही इन में से कुछ उपद्रवी वह खतरनाक हैं परन्तु साथ ही कुछ विलक्षन शक्तियों से भी भरे ही पड़े हैं और इसका सीधा अर्थ समझो तो आपके जीवन का फैसला सिर्फ आप कौन से मन में जी रहे हैं उसी से होता है और अब इससे पहले की आगे मैं आपको मेरे इन सातों सो रूपों के बारे में विस्तार से कुछ समझाओं आपको छोटे बच्चों का मन समझना होगा और उसी से आपको मेरे तमाम सो रूपों उनके प्रभाव उनके करिया कलापों को समझने में आसानी होगी तथा यहां यह भी असपश्ट करदूं की संभावना के हिसाब से सब ही बच्चे करीब करीब एक समन लेकर पैदा होते हैं यानि पैदा होने के समय मन के तल पर बच्चों से ज्यादा भेद भाव नहीं होता बच्चों में जो भी आपसी भेद होते हैं वो उनके डेने तता जीन्स के कारण होते हैं और जाहरी तोर पर उनके वे सारे भेद उनकी शारिरिक बनावट स्वास्थे वो ब्रेन तक ही सीमित रहते हैं फिर बच्चों के मन पर लौटाओं तो बच्चे प्रमुखता से दो ही भाषा जानते हैं एक प्रेम की वा दूसरी क्रोध की और ये दोनों ही संसार की सबसे शक्तिशाली उर्जा हैं विश्यों के परिप्रेक्ष में देखें तो भी उर्जा वस्तूओं के मिलन यानी प्रेम से प्रकट होती है या फिर उनकी टकराहट यानी क्रोध के कारण उत्पन होती है वैसे ही यदि आप किसी में कुछ परिवर्दन लाना चाहते हैं तो वह या तो आप उससे प्रेम जता कर ला सकते हैं या फिर क्रोध कर आप यह कमाल दिखा सकते हैं वैसे ही यदि आपको अपने में कोई परिवर्दन लाना हो तो भी आपको स्वैम यही दो भाशा बोलनी होती है परन्तो दिरुभाग इसे आज हर एक में इन दो का ही आभाव है अब जीवन को बढ़ाने वाली क्रोध व प्रेम नामक यह दो परम शक्तियां मनुष्य में से क्यों गायब हो गई यह चर्चा मैं बाद में करता हूँ अभी तो यह स्पष्ट करदू की बच्चा इन दो महाशक्तियों की परम उपस्थिती के साथ जीवन में सफलता पाने की तमाम संभावनाय लेकर पैदा होता है आप भी गवर से देखना बच्चे को कोई मन पसंद वस्थ मिल जाती है तो वह प्रेम पूर तरीके से मस्थ हो जाता है वही यदि कुछ उसके मन मुताबिक नहीं होता है या फिर उसकी पसंद की कोई वस्थ उसे छीन ली जाती है तो वह क्रोध में भर कर उपद्रो पर उतर आता है बस वह तीसरी कोई बात या भाशा समझता ही नहीं यानि बच्चा उर्जा का अक्षय भंडार लेकर ही पैदा हुआ होता है वही बच्चों की अन्य विशेश्था के बाबत बात करूं तो वे कुछ विशेश जानते भी नहीं है बहुत हुआ तो वे अपनी मा को पहचानते हैं बाकी रिष्टे रिष्टों से उन्हें कोई लेना देना नहीं होता जिसके साथ अच्छा लगता है उनके साथ खेल लेते हैं जिसके साथ नहीं जमता उससे दूर हड़ जाते हैं उच नीच या अपने पराय के भेदभाव उनमें नहीं होते वेर्थ की जानकारियां भी उनसे कोसों दूर होती हैं वहीं उन्हें अपने धर्म, देश, जात या समाज बावत भी कुछ नहीं मालूम होता है और आपने गवर किया ही होगा कि उनका इन बातों से काम अटकता भी नहीं है थोड़ी जी बुद्धी लगाएंगी तो समझ जाएंगे कि उपरोगत तमाम विशर्षताएं ही उनकी कभी न खत्म होने वाली मस्ती का राज है और यही एक बुनियादी कारण है कि बच्चे सब को प्रिय होते हैं वैसे बच्चों की एक और विशर्षता कहूं तो चुँकि वे प्रेम और क्रोध नामक संसार की दो सबसे शक्तिशाली उर्जा का ही उपयोग करते हैं सो वे प्राय हूर्जा से भरपूर होते हैं अता है आप अन्य कुछ भी करना पर बच्चों को कभी कमजोर समझने की भूल मत करना आपने भी गौर किया होगा कि बच्चे कितना ही उपद्रों कर लें कभी नहीं ठकते हैं कितना ही खेल कर उठे हो परन तो फिर खेलने का मौका मिला नहीं की जट से तयार उनके उपद्रों का आलम तो यह होता है कि बारी बारी दिन भर चार वेस्क उन्हें समालने में लगे रहें तो चारों ठक जाएंगे लेकिन ये बच्चे कभी नहीं ठकेंगे बड़े से बड़े रियाजी अथिलीट से कह दिया जाए कि दिन भर वह करो जो बच्चा कर रहा है तो चंद घंटों में ही वह धेर हो जाएगा बच्चा कुरसी के नीचे घुसेगा और टेबल पर निकलेगा चड़ाओ तो वह दिन में 20-30 बार चड़ उतर जाएगा एथिलीट तो घबरा कर कहेगा कि इसके साथ खेलने से तो ऑलम्पिक मेडल पाना ज्यादा आसान है कुल मिला कर इन सारी बातों का सार यह है कि प्रेम और क्रोध दोहिस संसार की सबसे शक्तिशाली उर्जा है जिस मनुष्य ने इन दो को खो दिया वह उर्जाहीन हो गया खेर आगे यदि बच्चों के बुद्धी मत्रा की बात करूं तो वे अति बुद्धिशाली भी होते हैं उन्हें कब क्या चाहिए और कव है कैसे मिल सकता है इसका पूरा ग्यान होता है और यही कारण है कि उन्हें जो चाहिए वे हासिल करके ही रहते हैं ऐसा मुस्कुराएंगे और ऐसा तो लाड़ से बोलेंगे कि इनकार की गुंजाईशी नहीं छोड़ेंगे और अगर फिर भी बात ना बनी तो क्रोध उपद्रवजित तो है ही पूरा घर सर पे उठा लेंगे आपका जीना मुश्किल कर देंगे पर जो चाहिए वे हासिल करके ही रहेंगे वहीं उनके आकरसन का तो कहना ही क्या कौन है जो बच्चों से प्रेम नहीं करता कौन है जो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा देना नहीं चाहता मजबूर हो जाता है इसके अलावा भी बच्चों के अन्य गुड़ों की बात की जाये तो निर्दोष्टा भोलापन चंचलता और कॉंसेंट्रेशन यह सब उनके सोभावी कुड़ होते हैं और कॉंसेंट्रेशन की बात ही मत करो ध्यान तो उनका परम होता है आपने भी देखा ही होगा कि बच्चे कितने ध्यान से खेलते हैं सोचो यदि उतना ही कॉंसेंट्रेशन बड़ों में आ जाये तो क्या वे जीवन कि हर सफलता हासिल नहीं कर लेंगे और उनके भूलने की बात का आलम तो यह है कि दो मिनट पहले जिस बच्चे से जगड़े थे अगले ही कुछ मिनटों में उसी के साथ फिर प्रेम से खेलने लग जाते हैं और उत्साह तो उनमें इतना होता है कि कितनी ही बार गिरें फिर भ पूछो ही मत एक दो बारा सफलता हाथ लगी नहीं कि बैठ गए सर पे हाथ रखकर आत्मातिया तक का विचार आ जाता है मन में ऐसे में निर्दोष्टा भोला पनिया उर्जा की तो बात ही मत करो चलो यह सब तो ठीक पर यहां सबसे सोचनी है विशह यह है कि सारी गबड ह ओ कहां गई तो यही समझाने है तो बच्चो और आपके मन का फर्क में आप लोगों को समझा रहा था दरसल बच्चा जिस माइंड में पैदा होता है उसे सूपर कॉंशिस माइंड कहते हैं यह माइंड चूंकि सिर्फ प्रेम और क्रोल से भरा रहता है अधा है उर्जा से हुए हैं फिर वह जानते हो या ना जानते हो परन्तुए सभी कम से कम सूपर कॉंशिस माइंड में जीते ही आए हैं और यदि बात विस्तार से समझाने है तो मैं आपको इस सूपर कॉंशिस माइंड की चंद विशेचताएं बताऊं तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस चाहे वह करने में भी पूरी तरह सक्षम होता है अब यदि इस पूरी बात का सार कहूं तो वह यह की सफल मनुशियों वो बच्चों के गुड़ों में बड़ी समानताय होती हैं क्योंकि दोनों सूपर कॉंशिस माइंड के आस पास ही जीते हैं यदि ऐसा है तब तो सवाल य इतनी प्रिष्ट भूमी बनाई थी और यही समझना आपके लिए अतियंत जरूरी भी है क्योंकि यही आपके जीवन का टर्निंग पॉइंट है यदि यहां संभाल लिया तो आपको सफल व सुकी होने से कोई नहीं रोक सकता है खैर वापस मुख बिंदू पर लोट आओं तो जैसे ही बच्चा बड़ा होने लगता है माबाप तथा परिवार वाले उससे तरह तरह की समझाईश वग्ञान देना शुरू कर देते हैं उसे उसका धर्म उसकी जाती बताई जाती है अपने वह पराय का भेद उसके मन में पैदा किया जाता है जीवन के वेर्थ उद बेबात पकड़ता ही रहता है और यहां यह कहने की जरूरत नहीं है कि भै और असुरक्षा पकड़ते हैं उसका उत्सा ध्यान कमजोर पड़ने लगता है यानि यहीं से बच्चे की दुरुगती होना शुरू हो जाती है लेकिन मामला यहीं नहीं अटकता फिर उस छोटे स बच्चे को कुछ बनने ही तो स्कूल भेज़ दिया जाता है बेचारा बच्चा जो पूर्ड स्वतंतता में जी रहा होता है उसे भारी बस्ता उठा कर स्कूल जाने को मजबूर किया जाता है ना चाहते हुए भी उसे पढ़ाया जाता है यहीं नहीं फिर उसे अच्छे मा होने पर बेचारे को घर में भी प्रेम मिलना बंद हो जाता है और इस तरह हंसता खेलता है एक फूल पढ़ाई के नाम पर मुर्जा दिया जाता है इसे धीरे-धीरे बच्चे की जिद कमजोर हो जाती है जिद कमजोर होते ही उसकी जुश्व का कोई भी चार-पांच वर्शी ये बच्चा खेल कूदव सोटंदरता छोड़कर अनुशासर में रहना नहीं चाहता है और यही कारण है कि अधिकांश बच्चे रोते हुए ही स्कूल जाते हैं कुछ शक्ति हीनों को छोड़कर और मज़ा है कि जो बच्चे हसते हुए स्कूल जाते हैं उनकी माबाप पहले दूसरी कक्षा कि बच्चों के बारे में कह रहा हूँ, हाँ एक बार उनके मित्र बन जाए और उनमें बाहर की दुनिया जानने समझने की इच्छा जागरित हो जाए, फिर तो उनका स्कूल में रस जाग ही सकता है, खेर यह भी छोड़ो, फिर तो माबाप, परिवार स्कूल के टीचरों द्वारा बच्चे को वेभार सिखाया जाने लगता है, क्रोध नहीं करने का, बड़ों का कहना मानने का, सबके काम करने का, वगएरा वगएरा, अब बच्चा जो उर्जा का भंडार है, जो स्वस्फूर्थी अपनी मर्जी से जीना चाहता है, उसे अक बात नहीं बनती तो कभी-कभी उसे डाट कर या धमका कर भी ऐसा करने को विवश्च किया जाता है, गौर करने वाली बात तो यह है कि इन सारी कोश्चों में बच्चों की सबसे मात्वपूर्दो उर्जा, क्रोध व प्रेम दबती चरी जाती है, और सबसे खदरनाक दुस पांत्रित होकर उसे भावग बना देता है, फिर वहताशा, सहान, भूती, दया वगएरा भाओं से ओत प्रोत होता चला जाता है, और फिर उसके यही सारे भाव, उसके सबकॉंशिस माइंड का निर्मार करते चले जाते हैं, इसी बात को सीदे-सीदे साइकलोजी की भाशा में कहूं, तो जिस मात्रा में बच्चे का प्रेम दबता चला जाता है, उसी मात्रा में उसकी भावगता सबकॉंशिस माइंड में संग्रहित होती चले जाती हैं, लेकिन दुर्भागे से बच्चों की दूर्दशा की कहानी यही समाप नहीं होती, बच्चा स्कूल जाना पर जाना पड़ता है वह खेलना ओपद्रव करना चाहता है लेकिन मौका नहीं मिलता अपनी मन का मालिक होने के कारण वह स्वतंत्र रहना चाहता है जबकि उसे अनुशासन में रहना पड़ता है परिडाम सो रूप मौके बे मौके उसका क्रोध दबता चला जाता है उसका य आगे की कहानी तो आप सब जानते ही हैं, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, वह क्रोध के सास साथ अपनी सोभावी गूर्जा भी खोता चला जाता है, धीरे धीरे कर ध्यान वह उत्थाह जैसे महत्रपूर गुर्वी उसमें से तिरोहित होते चला जाते हैं, और बदले म मौके बे मौके निकालता चला जाता है आप यह मत सोचना कि विशय चिंता का है इसलिए आप चिंता कर रहे हैं दरहसर तो चिंता आपके unconscious mind में भरी पड़ी है इसलिए वह विशय खोश कर बाहर निकल पड़ती है लेकिन मैं जानता हूँ कि आप ऐसे नहीं मानेंगे सो इसे एक उधार से समझें एक बार एक एक वेक दिने अकबार में पढ़ा की करीब 10 लाख वर्ष बाद सूरी नहीं उगेगा अब सीधी बात है कि सूरी नहीं उगेगा तो पृत्वी का स्थित नश्ट हो जाएगा बस उसे चिंता पकड़ ली अब 10 लाख वर्ष क्या 100 वर्ष बाद भी सूरी उगे या नहीं इससे उसे क्या फर्क पड़ रहा था परन्त भीतर पड़ी चिंता को तो बाहर निकालने का बहाना चाहिए ही होता है बस इस दबे क्रोध के कारण ही आप सब का ये हाल हो गया है लेकिन मनुश्य की दुरुगती की दास्तान यहीं कहां रुकती है पहले तो सूपर कॉंशिस माइंड में पैदा हुए बच्चे को वेर्थ की जानकारी हूँ वो उदेशों से भर कर आप उसका कॉंशिस माइंड बनाना प्रारम कर देते हैं और फिर उसके क्रोध और प्रेम को दबाते हुए उसका सब कॉंशिस और अनकॉंशिस माइंड मजबूत कर उसे चिंता, दुख, भै, सहान, भूती, लगाओ वगेरा भाओं से भर देते हैं लेकिन इतने से भी आप बुद्धिमानों का मन कहां भरता है सो आगे आप उसे यह भी समझा देते हैं कि जाहिर में भाओं की अभिवेक्ति अच्छी नहीं अपने मन में क्या चल रहा है यह दूसरों को पता नहीं चलना चाहिए बस बेचारा चिंता दुख वब्भय के साथ साथ अपनी भावनाएं भी दबाना शुरू कर देता है और क्रोध वब प्रेम तो वह फिर जीवन भर दबाता चला जाता है आगे इसका और भी खतरनाक परड़ाम आता है फिर यह दबे चिंता भय दुख और लगाव तसा सहान भूति अनकॉंशेस वर सबकॉंशेस माइंड में ना सिर्फ हमेशा के लिए मजबूती से संग्रहित हो जाते हैं बलकि पड़े पड़े मल्टिपलाई भी होते रहते हैं फिर बेचारा यह मनुश्य मनुश्यों की ही क्रिपा से इन भाओं के धक्कों से कभी कभार उभर पाता है कभी नहीं उभर पाता है चिंता वदुख में जीवन गुजारना उसका भाग हो जाता है यहां यह स्पष्ट समझ लेना की चिंता दुख भै असुरक्षा वगेरा भीतर पड़े हैं तो बाहर निकल रहे हैं यह मत समझना कि आपका जीवन कुछ ऐसा है या परिस्टी ऐसी है इसलिए आपको चिंता पकड़ रही है या फिर इसलिए आपको इन भाओं में जीना पड़ रहा है हाला कि यह बात विस्तार से मैं आपको आगे समझाओंगा अभी तो सौबातों की एक बाती है कि बच्चों को बड़ा करते ना आना और वह भी वो जो अपने सूपर कॉंशिस माइंड की स्थित को समालने रखने में सफल हो पाया है यह दो तरीके से संभो है एक या तो बच्चा सुएम इतना जिद्दी वह शक्तिशाली हो कि वह किसी और के चक्कर में पड़े ही नहीं यह दूसरा माबाप और टीचर इतने समझदार हों कि उसके साथ वेर्थ की जबरदस्ती ना करें लेकिन मेरी यह बात पत्थर पे लिख लेना की दुनिया का कोई भी बच्चा अपने सूपर कॉंशिस माइंड की स्थित बचाय रखे बगएर किसी दुक्षेतर में कभी भी सफल वसुखी नहीं हो सकता साथ यह भी तैजाने कि जिस किसी भी बच्चे को अपना सूपर कॉंशिस माइंड समाल लिया उसे सफल वसुखी होने से कोई रोक नहीं सकता और आपका विज्ञान भी करीब करीब यही बात कहता है यदि विज्ञान ही कहते हैं कि बच्चे का 80% से ज्यादा मानसिक विकास उसके बच्चपन में ही हो जाता है तो वे गलत निसकरशपन नहीं पहुँचे हैं उनकी बात 100% सही है इस हेत वे वाकई बधाई की योग भी है मैंने भी यहाँ यही समझाया है कि किसी भी बच्चे की प्रतिभा क्या होगी यह इस बात पर निर्भर करता है कि वह कितना वह अपने सूपर कॉंशिस मायंड को सलामत रखवाता है और निशीती इसका पूरा दारोमदार परिवार वा स्कूल के टीचरों पर है उन्हें बच्चों की एक्षा उनकी सुक्षंदता का सम्मान करना सीखना ही होगा उन्हें बच्चों को भेद भाव वाली बातें सिखाने वो उन पर उट पटांक दथा बिन जरूरी अनुशासन लादने से हर हाल में बचना ही होगा और वेर्थ की बुद्धी ही इन शिक्षाओं से तो उसे सरवता दूर रखना होगा बच्चा, बच्चा है, उसे वेर्थ गंभीर करें ही मत स्कूल में वातावरण ही ऐसा बच्चों के अनकूल बनाये कि बच्चों का घर पर मन ही न लगे उसे अपने घर की याद आये ही नहीं, तब तो सब बच्चा रहेगा परन्द वेदे स्कूल में बच्चे को काटने को दोड़ रही हो तो फिर ऐसी स्कूल में जाने से तो स्कूल ना जाना ही उसके लिए बहतर होगा वरना ध्यान रखना बड़े होते होते बच्चा अपने सारे महतुपूर गुड़ खो देगा और मेरी इस बात को मनुशे का आज भी चिला चिला के सिद्ध कर ही रही है मनुशे ने साथा जतनी परगति कर ली हो पर जिए आज भी ऊतना नहीं सधर पाए जतना इतनी परगति के बात सधर जाना चाहिया था आज भी लाकों में 10-20 ही सफल हो बाते हैं और इसका मात्र और एक मात्र कारण मनुशेका अपने बच्चों को पालने नहीं आना है क्योंकि बच्चों की सोभाविक प्रतिभा को निकारना तो लाकों में 10-20 को ही आता है खेर यह तो हुई आपके द्वारा की जाने वाले गलतियों की चर्चा दूसरी और इसी संदर्व में एक और बात भी अत्यंत महत्वपूर है और वह मेरे सौभाओ को लेकर है तथा उसे भी विस्तार से समझना उतना ही जरूरी है दरसल बात यह है कि मैं सौभाओ से ही पूर सौतंत्रव सौक्षंद हूँ यदि मुझे वेर्थ दबा कर रखने की कोशिश की गई तो उसके दुस परड़ा मनुष्य को भुगतवा कर ही छोड़ता हूँ हालकि मेरे इस सौतंत्र सौभाओ के कारण मेरी बड़ी बड़िनामी भी हुई है युगों से मनुष्य अपने जीवन के कश्टों के लिए मुझे जवाबदार ठहराता आ रहा है जबकि मैंने अपनी इस्तित्य असपष्ट कर दिये मैं सौभाओ से सौतंत्र हूँ और किसी भी प्रकार की जबरजस्ती मुझे पसंद नहीं अत्य है याद रख लेना कि मेरे साथ की जाने वाली किसी भी प्रकार की जबरजस्ती का और यहां सबसे महत्वपूर यह है कि मेरा सौभाओ बदलने वाला नहीं बदलना आपको मेरे साथ किया जाने वाला आपका व्यावार ही पड़ेगा अथ है यदि बच्चा सूपर कॉंशिस माइंड से कॉंशिस वो अनकॉंशिस माइंड तक गिरता है तो इसका दोश, परिवार, समाज और सिख्षा को ही देना मुझे नहीं यदि आप वाकई मनुश्य के सुखी वसंबन होने का अनुपात बढ़ाना चाहते हैं तो अपनी सिख्षा परडाली में आवश्य एक फिर बदल कर लेना माँ बाप और परिवार को बच्चों को कैसे बढ़ा करना ये सिखाना परें तो मुझ पर दो सारो पर कताई मत करना आप मेरे सौभाव को मारने की कोशिश करेंगे तो मैं परतिकार पर उतर ही आऊंगा यूँ भी अपने सौभाव को बचाने का इस प्रकृति में सबको अधिकार है ना तो मेरे साथ छड़खानी करें ही मत यदि आप यह सीख जाएंगे तो मेरे तीनों कमजोर सोरूपों को यानि कॉंशियस, सबकॉंशियस और अनकॉंशियस माइंड को अपने में मजबूत होने ही नहीं देंगे और इस अंदर में मैं कहीं चुका हूँ की कॉंशियस माइंड विर्थ की जानकारियां एकत्रित करने से बनता है जबकि अनकॉंशियस और सबकॉंशियस माइंड क्रोध और प्रेम दबाने से मजबूत होते हैं वरना मनुशिय को दुख, चीनता, आईश्य, अफ्रेस्टेशन वगेरा पकड़े ही क्यों क्योंकि कोई बच्चा वह लेकर थोड़े ही पैदा हो रहा है और ना ही मेरे कारण मनुशियस इन सब भाओं में जीने को मजबूर है यह तो चूंकि वह मेरे सोभाओं के बाबत ना समझी बरत रहा है इस कारण वह उसके दुस्परेडाम भोगने को मेरे द्वारा बाद ही किया जा रहा है वरना आपने क्या किसी बच्चे को चिंता करते देखा है अत्या मनुश्य के दुखी वा आसफल जीवन के लिए आपको किसी को दोश देना है तो है आप अपने स्वैम को देना और यह भी अच्छे समझ लेना कि यह सारी चूँकें आप से मेरी कारण पडाली ना समझने के कारण हो रही है है गाइज आएम साहिल खान दा ओनर आफ दा बेटर यू यूट्यूब चैनल लोगों के प्यार और सपोर्ट की वज़े से मुझे मैं कृष्ण हूँ और महमन हूँ फिर से यूट्यूब पे अपलोड करनी पड़ रही है मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ को लेकर यह चैनल कभी भी बंदो सकता है तो प्लीज इन वीडियोज को डाउनलोड कर लेना और जो मेरा ओरिजिनल यूट्यूब चैनल है उसमें मैं सक्सेस्फुल लोगों की स्टोरीज और नेचर रिलेटेड वीडियोज बनाता रहता हूँ जिसमें आपको रोचे डंग से जानकारी मिलती है अगर आप चाहो तो उसे सब्सक्राइब कर सकते हो दोस्तों मैं किसे से फाइनशल सपोर्ट लेना नहीं चाहता हूँ बट कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि हम सपोर्ट करना चाहते हैं सो इसलिए मैं कृष्ण हूँ वाल्यूम 4,5 और 6 के लिए अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में दिये पेडियम नंबर पे अपनी श्रद्धा से चितना करना चाहो उतना कर सकते हो एक रुपए भी एक बार फिर से कह रहा हूँ की करना जरूरी नहीं है दिल करे तब ही करना जय हिद आप इंज्वाए करो मैं मन हूँ मेरी शक्तियों के केंद्र यहां भी मेरा कमाल देखो मैं अपने नटखटपन से बाज तो अपने बारे में बताते वक्त भी नहीं आया मैंने अपने उपद्रवी सोरूप के बारे में आपको पहले बता दिया हालांकि साथ ही मैंने यह भी समझा ही दिया था कि वे मेरे सोभाविक सोरूप नहीं है वे सब आपकी ना समझी के कारण अस्तितों में आते हैं वरना जहां तक मेरा सवाल है तो मैं आपको यह बता दूंकि वास्तों में मैं एक से एक अधबुत शक्तियों का भी स्रोत हूँ आपके पूरे अस्तितों में एक मैं ही हूँ जो ना सिर्फ संपूर कुदरत के अस्तितों से जुड़ा हुआ हूँ बलकि आपके जीवन को आगे बढ़ाने वाले तमाम परड़ाम कारी कारे करने में सक्षम हूँ यानि कुदरत की परम सक्ता से आपका कम्यूनिकेशन भी सिर्फ एक मेरे ठकी ही मेरे तक ही संभो है और जीवन में सफलता प्राप्त करने है तो भी आप मेरे ही शक्ति के केंदरों के महताज हैं और इस अंती मुवाकिको और असपश्ट करूं तो मेरे इन शक्ति के केंदरों को सक्रिय के बगएर कोई मनुश कभी भी सुखी वा सफल नहीं हो सकता है वहीं कौन कितना सुखी वा सफल होगा इस बात का भी सीधा तालुक सिर्फ मेरे शक्तियों के केंदर उस मनुश में किस अनुपात में सक्रिय उस पर निर्भर है अने था आप बाहर से हजार उपाय क्यों न कर लें कितना ही ग्यान क्यों न ओड़ लें या कितनी ही मेहनत क्यों न कर लें लेकिन आप जीवन में ना तो अस्थाई तोर पर सुखी रह सकते हैं और ना ही कोड़ी बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं वरना सिक्षा, मेहनत, इरादे, धर्म, समाज या परिवार तथा मित्रों की तो कहीं किसी के पास कोई कमी नहीं फिर क्यों लाखों में 10-20 ही अपना जीवन सार्थत बना पा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए की लाखों में 10-20 ही अपने भीतर मेरे शक्तिके केंद्रों को सक्रिय कर पा रहे हैं अब इससे पहले कि मैं अपने उन शक्तिके केंद्रों के बावत विस्तार से चर्चा करूँ मैं आपको यह बता दूँ ki वे सकरी अपने ही प्रागिर्टिक नियमों से होते हैं इसमें ना तो प्रागिर्टिकी किसी के साथ कभी पक्षपाद करती है और नहीं मेरे तल पर इस बाबत कभी कोई कोई पक्षपाद किसी के साथ होता है मनुष्य कीतनी आसफलता का एक मात्र कारण उसका मेरी शक्ति के केंदरों से अंजान होना है ऐसे में उन शक्ति के केंदरों को सक्रिय करपाना या उन्हें सक्रिय करने में नियम जानना तो बहुत दूर की बात हो गई होगा अभी तो मैं आपको अपनी शक्तियों के बाबत बताऊं वैसे इस बाबत भी क्या बताऊं मैं तो ऐसी ऐसी शक्ति से भरा पड़ा हूँ की जिसकी आप कलपना तक नहीं कर सकते मनुश्य जाती का इतिहास थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको हर सफलता के पीछे मेहिन मैं नजर आऊंगा जितने भी सफल सुखी और बड़े लोग हुए हैं सब ने जाने अंजाने मेरी शक्तियों का भरपूर उप्योग किया ही है यह बात पूरी दृड़ता पूरोग समझ लेना कि कहीं कोई इसलिए सफल और सुखी नहीं है कि वह अच्छा आदमी है कोई इसलिए भी सुखी और सफल नहीं है कि वह बड़ा ही सज्जन वेक्ति है वो समाज के सारे नियम मान कर चलता है ना ही कोई अपनी डिगरियों या मेहनत के कारण सुखी और सफल है तथा नियमित मंदिर मस्जिद जाता है इसलिए तो कोई भी सफल नहीं है यदि ऐसा होता तब तो विश्व में सफल वेक्तियों की बाड़ ही आ गई होती क्योंकि मंदिर मस्जिद तो सव में से 99 लोग जा रहे हैं पर नहीं सफलता दिलाना या मनुश्य को सुखी वर प्रसन रखना मेरा काम है और मेरा उपरोक्त में से किसी बाद से कोई तालुक नहीं मैं तो अपने नियमों से सब में समान रूप से सकरी हूँ या तो मेरी शक्तियों का उपियोग कर लो या फिर मेरे विद्वन सो रूपों का भोग बनने है तो तयार रहो यानि या तो सफलता के शिकर छूलो या फिर जीवन भर मुसीबतों की गहरी खाईयों में गोते खाते रहो बीच की कोई राह मेरे तल पर है ही नहीं और इस बात को अच्छे से समझाने है तुम्हें यहां एक बार फिर समझा दो की बच्चा प्रायह सूपर कॉंशिस माइंड में पैदा होता है जो की सोभाविक रूप से मेरी शक्ति का अदभुत केंदर है यदि परिवार समाज या स्कूल ने बच्चे की इक्षा उसकी प्रग्या उसके सोभाव उसकी जिद को पहचान कर उसे सहयोग देना सीख लिया तो वह उस नन्ही सी उम्र में ही मेरी शक्ति के केंदरों में गोते खाना शुरू कर देगा वहीं यदि अनुशासन या वेर्थ के ग्यान के नाम पर उसे दबाया उसकी प्रतिभा की अवहिलना कर उसके साथ जबरजस्ती की गई तो वह बेचारा जल्दी मेरे विद्वन सक्सोरूपों का भोग बनने पर मजबूर हो जाएगा यानि बच्चे का लालन पालन ही वह निरडायक घड़ी है जो उसके जीवन की द्रशा वदिशा दोनों तैकर देती है आते हैं बच्चे का उतिसाह बढ़ाये उसकी प्रतिभाव शक्तियों को पहचाने तो था उसकी एक्षाओं का सम्मान करे हाँ जहां आवश्य को उसे गाइड करे उसे संसार के तोर तरीके सिखाएं पर इस पूरी प्रोसेस में उसका प्रेम और क्रोध ना दबने पाए इसका विशेश रूप से ध्यान रखे बच्चा जिद्धी है शैतान है ऐसा मत सोचे सोचें हैं कि वह ऐसा है इसका अर्थ ही है कि यह वह शक्तिशाली है उर्जा से भरपूर है बस उसकी इस उर्जा को उसकी प्रतिभा के दिशा में ढ़ाल दीजिए फिर देखिए कैसे उसकी शक्तियों के केंदर सक्री हो जाते हैं कुल मिलाकर बच्चे के साथ चाहें जो करें पर इस बात का विशेस ध्यान दे कि उसका क्रोध प्रेम ना दबने पाए यदि एक मात्रा से उपर बच दब गया तो उसका कॉंशिस के साथ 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 कॉंशिस और अनकॉंशिस माइंड बनना भी चालू हो जाएगा और यह असपश समझ लें कि यह तीनों माइंड खराब भाओं धकों के स्टोरिज टैंक है फिर जीवन भर बच्चा उन टैंकों से आई सप्लाई जहिलता रहेगा इसलिए विग्यान कहता है कि सीखने योग यवस्त उसे बच्चा चार या पांच वरस तक की उम्र में ही सीख जाता है और वह यही है जो मैं कह रहा हूँ कि उसका सूपर कॉंशिस माइंड बच पाया है या नहीं खेर यह बात दोहरा कर मैंने एक बार फिर आप से होने वाली सबसे बड़ी चूप की और आपका ध्यान आकरशित किया बस यह कभी मत भूलना की बच्पन ही मनुश्य के जीवन का टर्निंग पॉइंट है नादानी वर्ष वहाँ चूप गए तो चूप गए सो उमीद करता हूँ कि आब अब आप यह तो समझ ही गए होंगे इस स्वरूप के बारे में मैं काफी बातें विस्तार से बच्चों का मन समझाते वक्त कही चुका हूँ जैसा कि मैंने बताया था कि ध्यान उत्साह वा आत्मिश्वास इस मन का सोभाविक गुण होता है जिस किसी भी मनुश्य ने जीवन में जो भी बड़ी सफलताय पाई है फिर वचाह जनता हो या ना जनता हो परन्तो उसने यह सफलता इसी मन के सक्री होने के कारण पाई है इस बात को थोड़ा थाॉमस अलवा एडिसन के जीवन से समझें जिनों ना सिर्फ बल्ब खोज दुनिया को रोशन किया बलकि कुल एक हजार तिरानबे पेटेंट अपने नाम रेजिस्टर भी कराए आपको ग्यात ही होगा कि साथ वर्षी एडिसन को स्कूल में टीचर ने कमजोर विद्यार्थी कहा था उनका कहना था कि वह हर बात में फिजूल के सवाल बहुत पूछता रहता है जब उसकी टीचर मा नैंसी को इस बात का पता चला तो वह अपने पुत्र का यह अपमान बरदाश नहीं कर पाई उसे अपने पुत्र की परतिवा पर पूरा भरोसा था बस उसने एडिसन को स्कूल से ही उठवा दिया इसके बाद एडिसन की मा ने एक दो स्कूल में और कोशिश की लेकि ना तो एडिसन ही बदले और ना ही स्कूलों का रवया उनके प्रतिबदला बस उनकी मा ने घर पर ही पढ़ाने का निरड़े लिया इसे एक निरोड़े ने एडिसन का जीवनी बदल दिया एडिसन को स्कूल में बार बार बेज़त होने से चुटकारा मिल गया और कहने के जरूरत नहीं कि इस कारण उन्हें अपना प्रेम या क्रोध भी नहीं दबाना पड़ा और निशी थी उस कारण उनके कौंशिस और सबकौंशिस माइंड मजबूत नहीं हुए मादवारा प्रेम पूरोग पढ़ाय जाने से उन्हें कोई अडचन नहीं थी उधर मा को भी अपना लाडला चाहे जितने सवाल पुछे कोई शिकायत नहीं थी तीन-चार वर्ष माँ से सिक्षा प्राप्त करते करते विग्यान और उसके परियोगों की और उनका अकर्शन जागा और घर के हालात देखते हुए इस हेतु उन्हें स्वयम कमाना जरूरी था तो एडिसन को इससे क्या आतरास था उज़र मा की ओर से उन्हें पूड प्रेम विश्वास उपलब भी था ग्यारा वर्ष ये बालक सोयम कमाने है तो कभी फल की दुकान लगाने लगा तो कभी ट्रेन में अकबार बेशने लगा और उन कमाए पैसों से उन्होंने घर पर तो था मौका मिलते ही ट्रेन में अपनी लेबरेटरी अस्थापित की परन तो बालक परियोग करेगा तो गड़बरी तो होगी ही अनेको बार उनकी लेबरोटरी कभी पीदा दोरा तो कभी ट्रेन के कंडेक्टर दोरा बंद करवा दी गई पर दो जैसा मैंने कहा कि उत्साह ध्यान वात मिश्वास सुपर कॉंशिस माइंड का सोभाविक गुण होता है और अन्त में कभी न ठकने और हारने वाले अनपड़ एडिसन ने ना सिर्व सरवाधी का विशकार किये बल्कि बल्ब का विशकार कर दुनिया को रोशन भी कर दिया आप एडिसन का पूरा जीवन पढ़ेंगे तो सोता ही समझ जाएंगे कि उनकी सारी उपलदियां उनके ध्यान उत्यान उत्यान शायद अब आप समझ गए होंगे कि बच्चों के सुपर कॉंशिस माइंड को बचाये रखने का कितना महत्व है इसके अलावा वे हजार काम करें या कितनी ही डिगरियां हासिल क्यों न कर लें वे सफल उसकी कभी नहीं हो सकता इसी बात को विशो में करमठता का परतीक माने जाने वाली हेलन केलर के जीवन से भी समझा जा सकता है हंस्ती खेलती प्रतिभावान हेलन जब सिर्फ पौने दो वर्ष की थी तो उन्हें तेज बुखार ने जखड़ लिया बुखार थो ठीक हुआ पर इससे उनके बोलने सुनने वद देखने के शमता जा चुकी थी एसमें उनकी मा कैथरीन केलर वो उनके पिता जी आर्थर केलर ने मातम मनाने की बजाए नन्नी हेलन पर ध्यान देना ही उचिस समझा उसका जीवन पूरी अंधकार में हो जाने के बावजूद उन्हें उसे इतना प्यार दिया कि उसका सूपर कॉशिस माइंड पूरी तरह सलामत रहा उसकी हर एक्षा पूरी करने के कारण इतना बड़ा हासा हो जाने के बावजूद हेलन को अपना कुरोध और प्रेम नहीं दबाना पड़ा बस फिर जब हेलन साथ वर्षकी हुई तो उन्हें एन के रूप में एक टीचर मिली जिसने हेलन के मन में पढ़ने की एक्षा जगाई यह अपने आप में एक चमतकार था बोलने सुनने वद देखने की चमता खोच चुकी हेलन ने तातकार एक परभाव से पढ़ना शुरू कर दिया उसकी टीचर एन उसे कार्ट बोर्ड पर उबरे शब्दों के जरिये पढ़ाती थी अब तीनों परमों के इंद्रियां खोच चुकी हेलन को तो इससे ज्यादा रूच कर और कुछ लगने का सवाल ही नहीं उठता था बस एन की लगन वे हेलन के उत्साह का ऐसा तो तालमेल हुआ कि जल्दी हेलन ने शब्द पढ़ना और फिर उन शब्दों से वाक्य बनाना भी सीख लिया और फिर ग्यारह वर्ष की होते होते हेलन ने टाइप करना भी सीख लिया इससे उसे अपने भाओं को अभिवेक्त करने का मौका मिला यानि अंधकार में जी रही हेलन का दुनिया में दुनिया से संपर्क अस्थापित हो गया फिर तो पढ़ने की उसमें ऐसी लगन जागी कि उसके लिए लकड़ी के गत्रे पर उबरे शब्दों में किताब में बनवाई जाने लगी और जिसे असपर्श कर वक पूरी की पूरी किताब जहन में उतारने लगी इसे पूरे विश्व में इस नन्ही सी हेलन के डंके बच गए वह रातों रात विश्व प्रसिद्ध हस्ती हो गई यहां तक की फिर तो अपनी लगन से उन्होंने सनातक डिगिरी भी हासिल की निशिर ये पूरे विश्व के लिए क्याति हासिक छण था इदर हेलन की यातरा यहीं समाप नहीं हुई फिर तो उन्होंने समाज साश्र में रूची जागी जिससे उनके मन में करूना उत्पन हुई और फिर उस साहित हेलन अपनगों के जीवन की बहतरी के लिए कुछ करने को मचल उठी इस हेत उन्होंने कड़ी मेहनत कर होट और जबान की स्थिति के तालमेल से शब्दों की अभिवक्त करना भी सीख लिया अब क्या था उन्होंने समाजवाल वापंगों के उध्धार हेत सम्मोधन देना प्रारम कर दिया इसे हेलन की ख्याती में चार चांद लग गए उन्हें सुनने वा समझने के लिए हजारों की भीड़े कत्रित होने लगी वे होट हिलाती और उनका ट्रांसलेटर हेलन के जबान वो होटों के इस्थित से वे क्या कहना चाहती है या अभिवक्त कर देदा बस समाद बैठ जाता इस दरम्यान हेलने बारह किताबे भी लिखी यहां तक कि कभी न धगने वाली उत्साहित हेलने सतर वर्ष के उमर में अपंगों के उध्धार है तो कुल बारह वर्ष तक उतर पूरों के कई देशों की यात्रा भी की यह वागए उनके ध्यान उत्साहवा आत्मिश्वास की प्रकाष्ठा हो गई वह जिस भी देश में जाती ही वहां के राष्टा धेच समेट उस देश के हर शेत्र की सारी प्रतिभाएं उनसे मुलाकात करने को लालाई थोड़ थी यहां तक की 87 वर्ष में जब उनकी मृत्य हुई उससे पूरों अमेरिका के बाराख प्रेसिडेंट से उनका समाद हो चुका था आप ज़रा इस एतिहासिक जीवन था उनकी उपलब्धियों पर गवर करें इस पूरी यात्रा में सिवाए एक एंद्रित ध्यान उत्साह वा आत्म विश्वास के और क्या है सोचने वाली बात यह है कि यदि सूपर कॉंशिस माइंड देखने सुनने वा बोलने की शमता खोच चुकी हिरन को इतनी उचाई पर पहुँचा सकता है तो है आम मनुशियों के जीवन में क्या से क्या नहीं कर सकता है कुल मिलाकर कहने का ताथ पर यह है कि जीवन में बड़ी सफलता है तू उत्साह, आत्म विश्वास, कॉंसेंट्रेशन वगएरा होना चाहिए यह सभी जानते है मनुश्य स्वैम भी इन सब को पाना चाहता है तता दूसरे भी उसे मौके बेमोके इस बाबट टोकते ही रहते हैं कि यह सब अच्छे गुड़ बढ़ाओ पर दू सवाल यह है कि आपके चाहने या किसी के कहने से आपका उत्साह बढ़ने वाला नहीं उसे कुछ हो जाता हो तो सब की कबके उत्साह वा आत्मिश्वास से भर गए होते यह सारे गुड़ बाजार में भी उपलब्द नहीं है वरना तो आपने खरीद कर उनकी भरपाई कर ली होती यह तो सीधे सीधे सूपर कॉंशिस माइंड का सोभाव है उसके सक्रियों हुए बेगैर आप लाख सोचें यह हजार उपाय क्यों न कर लें आपका उस्साह आत्मिश्वास बढ़ने वाला नहीं नहीं आपका कॉंसेट्रेशन बढ़ने वाला है यह सब तो सूपर कॉंशिस माइंड के सक्रियों होने पर ही संभो है तथा उसके सक्रियों होने की एक ही शर्त है और वह है आपके कॉंशिस अनकॉंशिस वो सब कॉंशिस माइंड का कमजोर होना सो मुझे उमीद है कि आप अब हजार उपाय छोड़ आप मेरे सूपर कॉंशिस सोरूप को सक्रियों करने पर ध्यान देंगे और कम से कम बच्चा जिसका सूपर कॉंशिस माइंड सक्रियों होता ही है उसके साथ व्यर्थ की छड़ चाड़ कर उसके सूपर कॉंशिस माइंड को कमजोर नहीं करेंगे मेरा यह सोरूप जब अपने प्रगाहर रूप में प्रकट होता है तब वह सोता ही सभी मनुशियों के मन से कनेक्ट हो जाता है निशित इसके इस गुण के कारण यह सोरूप मनुशिकों कई उचाईयां परदान करने में भी सक्षम है साथ ही आप के लिए राहत की बात है कि मेरा यह सोरूप कम या ज्यादा ही सही परद्धिये हर एक में कुछ नकुछ मात्रा में सक्रिया रहता ही है हते मेरी इस सोरूप की सक्रिता से कई ऐसे वाक के बनते हैं और कई ऐसी घटनाय घटती हैं जहां अधिकांश लोग एक जैसा सोचने पर मजबूर हो जाते हैं हाला कि मेरी इस बात को आप वैसे नहीं समझेंगे तो मैं आपको यही बात कुछ उधारणों से समझाने की कोशिश करता हूँ अपने गवर की आउगा कि अचानक ही कोई गाना रातों रान सबको पसंद आने लग जाता है और फिर वह गाना हिट हो जाता है कभी किसी नेता का दिया नारा अचानक सबको जचने लगता है और जिसके चलते वह देखते ही देखते बड़ा नेता बन जाता है यानि मेरा एक वह स्वरूब भी है जहां अधिकांश लोग एक सी पसंद नापसंद रखते हैं आपको यह बात अच्छे से समझने के लिए मैं लेडी डायना को दहर देता हूं माना वह हमेशा सुरुख्यों में रही माना उसके वस्तरो फैशन हमेशा चर्चा में रहे माना उनकी समाज सेमाओं ने भी लोगों का ध्यान अपनी और आकशित किया लेकिन वह कताई इतनी लोगप्रिय नहीं थिंकी उनकी मृत्वी पर विश्व ही थम जाए फिर भी कमालिय की पूरे विश्व ने उनकी शाव व्यात्रा देखी जितने लोगों ने डायना की शाव व्यात्रा टीवी पर देखी वो एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो शायर ही कभी तूटे क्या हो गया कुछ नहीं बस एक साथ सबके कलेक्टिव कॉंशिस माइंड ने धक्का मारा शायद अब आप मेरे सोरूप की उपस्तिती वो इसकी कार ये प्रणाली दोनों अच्छे से समझ गये होंगे यहां एक बात विशेष रूप से ध्यान रखना की कलेक्टिव कॉंशिस माइंड के धक्के सहना इसके सकरात्मक रूप से ग्रियाशील होने का सबूत नहीं है जिसका यहमन ग्रियाशील हो जाता है उसे कभी ऐसे धकों का शिकार नहीं होना पड़ता है उल्टा उसे तो लोगों की सामुहिक नापसंद का ठीक ठीक अंताजा लग जाता है यानि आज की प्रोफेशनल भाषा में कहा जाए तो वह लोगों की नब्स अच्छे से पहचानने लग जाता है अब आज के जमाने में लोगों की नब्स पहचानना कितना महतुपूर्ण यह बताने की कताई आवश्यक्ता नहीं लोगों की नब्स पहचानने में दबाने है तो हर वर्ष हजारो करोट रुपए मारकेटिंग सर्वे पर खर्च किये जाते है कैसा प्रोड़क्ट चलेगा, क्या लिखेंगे तो चलेगा, चुनाव में कौन सा नारा दें तो जीतेंगे, कौन से विशे पर फिल्म बनाई जाए तो चलेगी कुल मिलाकर भीड की पसंद नापसंद क्या होगी इस पर क्या नहीता क्या भी नहीता और क्या कमपनिया सब निर भर है और कहने की ज़रुत नहीं है कि जिसका यह मन सक्रिय हो गया हो वह तो लोगों की पसंद नापसंद से सीधे ही चुड़ जाता है फिर तो वह चाहे जिस खेत्र में कूद पड़े रात औरात सफलता उसके कदम चूबने ही लगती है हलांकि लोगों की सामोहिक नब्स पहचानना इस मन की एक मातर विशेस्ता नहीं जिसका यह मन सक्रिय हो जाता है वे दूसरा चाहे कहीं बैठा हो भले ही उसे मिले लंबा वक्त गुजर गया हो पर तो बावजूद इसके जरा सा ध्यान लगाने पर उसे इस समय वह क्या सोच रहा है या क्या करना चाह रहा है उसका भी बड़ी आसानी से अंदाजा हो जाता है इसे ही आप आजकल की भाशा में टेलीपैथी कहते हैं इसका सीधा फायदा यह होता है कि कोई आपके खिलाफ कुछ करने की सोच रहा हो तो आपको पहले ही पता चल जाता है और जब पता चल गया तो उससे आप साउधान भी हो ही जाएंगे अब ऐसा मनुष्य संकट में फसे तो भी कैसे बस शानती वस्तुख उसका भागे हो जाता है यही नहीं यदि किसी व्यक्ति का कलेक्टिव कॉंशिस माइंड अपने टॉप पर सक्री हो जाए तो यह थोड़ा सा ध्यान लगाने पर चाहे जिसे अपने विचार बदलने ही तुभी मजबूर कर सकता है कहने का तात्पर जिसका कलेक्टिव कॉंशिस माइंड सक्री हो जाता है वह सफलता हुआ आनंद के कई शिखर सोते ही छू लेता है चलो छोडो यही बात मैं आपको आपके मतलब की भाशा में समझाता हूँ यह भी मतलब की बात समझने में आपका वैसे ही कोई सानी नहीं तो आपके सीधे मतलब की बात यह कलेक्टिव कॉंशिस माइंड सक्री है सब में रहता है पर फर्क उसके कमजोर या मजबूत होने का है और चूंकि अधिकांश लोगों का यह माइंड कमजोर होता है इसलिए जीवन भर उनका शोष्ण होता रहता है इस कारण वे काम और मेहनत तो भरपूर करते हैं पर अधिक बावजूत इसके सुकून और सफलता उनसे हमेशा कोस दूर रहती है कारण साफ है उनके कमजोर कलेक्टिव कॉंशिस माइंड के कारण वे हमेशा सामान या मानसिक्ता का शिकार रहते हैं और इस कारण उनके भैव लोब को सहला कर हर कोई उनका शोषण करता चला जाता है आपने कभी गौर नहीं किया होगा परंति ये सारे धर्म गुरू धर्म के नाम पर आपका इतना शोषण कर रहे हैं जिसका अंदाजा है आपको आपके यहां बच्चा पैदा हो या किसी की शादी हो कोई मर गया हो या कुछ आप उन्हीं के आसरे सब कुछ करने पर मजबूर है यहां तक की मौके बे मौके भी वे आपको जोटे आशवाशनों के नाम पर या किसी बास डरा कर कोई ना कोई धार्मिक विदी करवाते ही रहते हैं और यह सब कुछ मुफ्त में नहीं हो रहा है हर बात की आपको दक्षिरा तो देनी ही पड़ रही है यह कम है तो मंदिर, मस्जिद और चर्च जाकर भी आपको चढ़ावा चढ़ाने की आदत इन लोगों ने लगवाई दी है आपकी इस गुलामी के फलसरूप पांच करोनों से ज्यादा लोग आज विश्यो में आपके ही सहारे पल रहे हैं यही क्यों उन लोगों के पास कितना धन हो गया है उसका तो आप अंदाजा ही नहीं लगा सकते मंदिर वचर्च किस कदर धनवान होते चले जा रहे हैं कभी इस बाबस तोचा है आपने और यह धन उनके पास आ कहां से रहा है यह सब आपके खून पसीने की कमाई है अब सोचिए है कि आपकी मेहनत किसी दूसरे के काम आएगी तो आप जीवन में आगे कैसे बढ़ेंगे सोचिए है कि इन सब बातों से सिवाए गुलामी और दरिदरता के आपको मिल क्या रहा है आप कभी इस तरह क्यों नहीं सोचते कि सभी मंदिर मस्जिद चर्च या सभी मंदिर मस्जिद चर्च जा रहे हैं कितनों के कश्ट दूर हो गए या कितने सुखी और सफल हो गए हैं जो आपके हो जाएंगे सीधी बात है इस परकार के फिजूल के शोशड को आप बात दें क्योंकि आपका कमजोर कलेक्टिव कॉंशिस माइंड सबके परभाव में आ रहा है समझ यह नहीं आता कि आप क्यों पांच क्रोड लोगों को पाल रहे हैं थोड़ी बुद्धी है क्यों नहीं लगाते कि जो स्वैम कुछ करने में सक्षम नहीं है और आपकी दान दक्षडबर जीवित हमें आपका उधार क्या कर देने वाले हैं क्यों नहीं अपने मेहनत की कमाई उन्हें देने की बजाए उनसे मेहनत करवाते हैं कुछ नहीं तो सब मिलकर उनसे जबरन खेती ही करवा लीजिए देखिए अनाज के भाव पूरे विश्व में रात और रात कम हो जाते हैं है की नहीं और फिर आपका शोशन केवल धर्म या धर्म गुरू ही तो नहीं कर रहे हैं स्वास्त के नाम पर डरा डरा कर कुछ डॉक्टर्स भी आपका शोशर कर ही रहें कभी ये दवाई तो कभी ये टेश्ट कभी ये विटामीन की कमी तो कभी गोली तो कभी पाउडर ये कभी टॉनिक आप कभी नहीं सोचते कि क्या वाकई आपको इन सब की जरूरत है थोड़ा तक गौर करने पर आप पाएंगे कि तंदुरस्ती वा बीमारी के नाम पर भी कई लोग आपके मेहनत की कमाई लूटने में लगे हुए हैं बड़ी बड़ी कमपनिया वो उनके विचितर प्रोड़क्ट्स का तो कहना ही क्या आपको जरूरत हो या ना हो पे लुभान विग्यापनों के जरी आपको उसकी आवशक्ता महसूस करवा ही देते हैं और बच्चों को तो वे जाने कितने फिजूल के प्रोड़क्ट्स जबरन जचवा देते हैं क्या कभी आप कोई प्रोड़क्ट खरीदते वक्त उसकी आवशक्ता परते हैं नहीं बस आप अपने कमजोर क्लेक्टिव कॉंशेस माइंड के कारण अपनी शमता अनुसार वे सब खरीदने को बाद ही किया जाते हैं वैसे ही कई सिक्षण संस्थाएं भी आपका धड़ले से सोशड कर रही हैं साधान सुविधाओं वो मामूली से रेप्यूटेशन के नाम पर वे आपके बच्चों की पढ़ाई की कितनी फीस दूर झाल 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 क्यूल झाल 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 झाल